लोग अच्छा लोग आज किस लेक्चर में हम लोग डिसकस करेंगे वेक्टर के बारे में ठीक है वेक्टर एनलिसिस तो वेक्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो क्लास 11 ट्वेल्थ जे नीट और जब तक आप फिजिक्स पढ़ेंगे तो हर चैप्टर में इस च टॉपिक और चैप्टर यूकन से तो हम बात करने वाले में चलो वेक्टर या वेक्टर एनलिसिस भी कहते हैं इस चैप्टर का नाम है तो इस बेर इंपॉर्टेंट तो हम जब वेक्टर एनलिसिस पढ़ देंगे देन वी विल डिसकेस न्यूज चैप्टर मोशन इन 2D हमें जानना होता है कि यह जो फिसकल क्वांटिटीज है जो आलड़ी आपको बताए जा चुका है प्रिजिकल क्वांटिटीज को फरदर दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया बच चलो एक है आपका स्केलर स्केलर और दूसरा आपका है वेक्टर्स ठीक है तो स्केलर्स क्या है और वेक्टर्स क्या है इसको बहुत डिटेल में हम लोग समझने वाले इस चैप्टर के अंतरगत और बहुत ही important चैप्टर है clear बच्चों तो सबसे पहले हम बात करते हैं स्केलर्स क्या होते हैं स्केलर्स बच्चों वो physical quantities होती है इसमें सिर्फ magnitude होता डारेक्शन नहीं होती है तो ऐसी physical quantities को हम क्या कह लेते हैं स्केलर्स कह लेते हैं ठीक है यहीं क्या हम कह सकते हैं quantity है क्वान्टिटीज है क्वान्टिटीज है कि हाविंग ओनली मैगनिट्यूड आर कॉल्ड है कि स्केलर्स कह लाते हैं फार इक्जामपल यसे हम बात करेंगे बच्चा लोग डिस्टेंस हो गया स्पीड हो गया ठीक है वर्कडन हो गया एनरजी हो गया एक्सेटरा यह सारी की सारी क्या है बच्चा लोग स्केलर्स यह कैसी क्वांटिटी हैं स्केलर्स हैं तो इनको ध्यान में रखा आपको पता चल गया कि ऐसी फिज्कल क्वांटिटी जिसमें सिर्फ और सिर्फ मैगनिडूड होता है डारेक्सर नहीं होती है उन्हें हम लोग क्या कह लेते हैं बच्चा लोग देयर ओन सिंबल्स इने के ही सिंबल से रिप्रिजन कर लेते हैं फार एक्जामपल अगर मालो मास लिखना है तो मास को हम एम से लिख लेते हैं ठीक है सब्सक्राइब आपको डिस्टेंस लिखनी है तो डिस्टेंस को हम डी या एस से लिख लेते हैं इसी तरह से मालो अपन कोई speed लिखनी तो speed को हम V से लिख लेते हैं एकसेटरा ठीके अब इनका resultant कैसे find out किया जाता है यह ध्यान रखना है तो resultant कैसे आता है ध्यान देना है resultant आता है by using simple algebra ठीके simple algebra से यानि कि simply add करके subject करके लोग resultant निकाल लेते हैं पारी जैसे मैंने काया आपके पास दो body है एक body का mass 10 kg है और दूसरी body जिसका mass मालो 2 kg है और कह जाया कि दोनों का net mass बताइए तो net mass कितना हो जाएगा बच्चों net mass m कैसे आएगा simply इन्हें हम add कर देंगे m1 प्लस m2 तो net mass आजाएगा 10 प्लस 2 यानि कि 12 kg तो this is the way how to find out resultant of two are more scalars दो या दो से अधिक scalars का resultant कैसे find out किया जाता है ये बात आपको समझ में आ जाती है clear अब हम बात करने वाले बच्चों vectors क्या होते हैं ठीक है तो ध्यान देना vectors क्या है बच्चों जानना vectors होते क्या है those quantities which have magnitude and direction both which have magnitude and direction both समझ गे एक्जाम्पल के तौर पे displacement हो गया ठीक है velocity हो गया acceleration हो गया etc बहुत सारी quantities है जो vector में आती है जिनमे magnitude भी होगा direction भी होगी ऐसी quantities क्या कहलाती है vectors कहलाती है ठीक है अब हम देखेंगी ये represent कैसे की जाती है clear बच्चों तो ध्यान देना है these are represented by an arrow over itself ठीक है that is example के तौर पे ध्यान देना है जैसे अगर हमें displacement vector लिखना तो s के उपर arrow लगा देंगी velocity vector लिखना तो इसके उपर एक 9 और लगा देंगी इसी तरह से acceleration लिखना इसके उपर 9 arrow लगा देंगी force लिखना इसके उपर arrow लगा देंगी momentum लिखना इसके उपर arrow लगा देंगी etcetera clear है तो इस तरह से किसी vector को represent करने के लिए head हो जाता है clear है बच्चों इस टेल को लोग initial point भी कहते हैं क्या कहते हैं initial point भी कहा जाता है और इसको हम लोग final point या tip कहते हैं क्या कहते हैं final point या फिर tip भी कहते हैं clear होगे बाद बच्चों और इस arrow में दो बाते होती है एक तो इसका जो arrow head है ठीके तो यह जो arrow head होता है यह जो होता है यह direction represent करने के लिए इस्तिमार होता है ठीक है और यह जो length of arrow है यह जो length of arrow है length of arrow यह जो होता है magnitude बताता है उस quantity का क्या बताता है magnitude और ध्यान दे रहा है यह directly proportional होता है magnitude के यहनि कि length जितनी ज़्यादा होगा किसी भी vector quantity का इसका मेगनिटूड इतना ही ज़्यादा होता है ठीक है तो vector quantity कैसे represent होती है by a small arrow over the quantity और इस arrow में दो बाते होती है एक तो length of arrow दूसरा arrow head arrow head direction represent करता है और length of arrow क्या बताता है magnitude of quantity बताता है ठीक होई बात अब हम बात करते है resultant की यानि कि दो या दो से अधिक vectors का resultant कैसे find out किया जाता है तो ध्यान देना है by using vector algebra क्या लगाते है vector algebra से हम लोग resultant of 2R more than 2 vectors find out करते है अभी जो vector algebra यह में लिए 3 rules है तो पहला एक होता बच्चा लोग आपका triangle rule या triangle method और जो दूसरा है वो था parallelogram method parallelogram method या parallelogram rule और जो third होता है वो था polygon rule क्या होता बच्चो polygon rule clear हो गई बाद तो यह vector algebra के 3 method है और इन 3ों में से ही हम पूरे chapter में discuss करेंगे 2 या 2 से अधिक vectors का resultant निकालना तो इन ही में से किसी ना किसी method को लगा करके हम लोग resultant तक पहुचते हैं जिसे ही हम क्या कहते हैं vector, addition, subtraction, multiplication, division यह सारी बात इसमें हम लोग पढ़ेंगे clear है बच्चों तो आईए आगे वड़ते हैं अब हम लोग तो आपने देखा कि जो vectors हैं उसमें दो बाते हैं magnitude और direction ठीके magnitude और direction clear है बात तो आगे वड़ते हैं अब हम लोग ध्यान देते हैं कि कैसे हम लोग यह vector जिवरा का इस्तिमाल करके resultant of 2R more than 2 vectors find out करते हैं ठीके तो let's see अच्छे लोग ध्यान देना है चुकिए vector की definition में ही लिखा हुआ है कि इसमे magnitude है और direction है clear है magnitude और direction और का मतलब बीच में into sign hidden है जैसे कोई भी हमने vector लिखा तो इसका magnitude रहेगा जिसे मौड sign के अंदर का लिखेंगे और इसकी direction रहेगा जिसे हम n cap लिखते हैं जैसे कोई भी vector लिख सकते हैं जैसे अगर vector b लिखना है तो इस vector बी का मौड रहेगा और direction रहेगा ठीक है यानि कि यह जो n cap हम लिख रहे हैं यह यह होते हैं बच्चा लोग unit vector इने कहते हैं क्या कहते हैं बच्चों unit vector और इसका इस्तेमाल सिर्फ direction रिपर्जन करने के काम आता है clear है न तो vector में दू बाते है magnitude और direction और term जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं उसके लिए हम mathematically dot symbol का इस्तेमाल करेंगी या फिर multiplication का इस्तेमाल करेंगी ठीक होगे अब बच्चों हम सबसे पहले बात करने वाले हैं कि triangle method क्या है और इसे कब यूज करते हैं तो सबसे पहले हम बात करने वाले बच्चों triangle method ठीक है तो triangle method तो सबसे पहले बच्चों हम समझेंगी method यूज कब करते हैं ठीक है तो ध्यान देना है this method is used to find the resultant resultant of two vectors when they act in the same plane at two different points ठीक है that is जैसे माल लो कोई एक vector a है यह वेक्टर यहाँ पर act कर रहा है और एक यह vector b है वो यहाँ पर act कर रहा है ठीक है तो ऐसी condition में इनका resultant find करने के लिए हम triangle method का इस्तिमाल करते हैं ठीक है पास समझ आगी तो triangle method में यह बताया गया किस method से हम दो वेक्टर का resultant तब find out करते हैं जब यह जो दो वेक्टर से वो एक कही plane में दो अलग-अलग point से act कर रहे हूं तो ऐसे में हम triangle method लगाते है method क्या है अभी मैंने यह नहीं बताया अभी मैंने सिर्फ यह बताया कि यह method हम according to this method if two vectors in magnitude and direction are represented by two consecutive sides of a triangle then they are resultant they are resultant in magnitude and direction in magnitude and direction is represented by represented by its third side in reverse order in reverse order clear है यह rule है मतलब अगर दो वेक्टर magnitude and direction में किसी triangle की दो consecutive sides से represented हैं तो इनका resultant उसी triangle की third side से represent होगा reverse order में कहने का मतलब यह हुआ बच्चों that is जैसे जब भी हम दो वेक्टर को add करेंगे तो हमेशा ध्यान रहना है कि हम किसी एक वेक्टर को उसी magnitude direction में ड्रॉ कर लेंगे फिर हम पहले वेक्टर के head से अगली वेक्टर का tail उसी magnitude direction में add करेंगे तो फार यहां पर अगर हमने सबसे पहले वेक्टर यह ले लिया वच्चों तो यह हो गया वेक्टर है उसी magnitude direction में अतलब जिन तरी लेंद का यह arrow उतनी लेंद का यह arrow उसी direction में यह है अब हम क्या करेंगे इसके head से दूसरे का tail जोइन करेंगे इसके लिए हमें इनके बीच का angle पता होना है थीटा तो इसको हम आगे बढ़ा देंगे इसको पीछे बढ़ा देंगे इनके बीच का angle थीटा पता चल जाएगा तो थीटा एंगल बनाते हुए इसके head से बी वेक्टर का tail उसी magnitude direction में add कर दिया मैंने थीटा एंगल पर है प्लियर हो गई बात समझ गए बच्चों अब क्या करना है अगर दो वेक्टर किसी भी triangle के दो consecutive side से represented हैं तो इनका resultant उसी triangle के तीसरे side से represent होगा लेकिन reverse order में मतलब अगर ये वेक्टर A हो गया ये वेक्टर B ये हो गया तो ये होगा resultant vector R जो अपन को क्या देगा vector A plus vector B देगा समझ गये vector A plus vector B देगा ये हो गया पहला पॉस्मिल्ट है ठीके अगर हम B में A को आड करना चाहें तो क्या कुछ करना नहीं हमोगो सबसे पहले हम B vector को उसी magnitude direction में draw कर लेते हैं अब हम क्या करेंगे B के head से A का tell उसी magnitude direction में join करा देते हैं बच्चों ये हो गया vector A अब फिर से initial से final vector को join करा देंगे ये मान लेते हैं vector R dash आ गया जो क्या दे रहा है B plus A दे रहा है clear है ये figure 2 तो बच्चों जब आप measurement से देखोगे तो आप देखोगे जो length R dash का आएगा वही R का था जो direction horizontal से R की है वही R dash की आएगी यहां पर लिख सकते हैं from figure first and second vector R equal to vector R dash इसका मतलब vector A plus vector B वही आता है जो vector B plus vector A होता है यानि कि vector addition में commutative law hold करता है क्या hold करता है commutative law hold करता है clear हो गए बाद अच्चों ठीक है तो this is all about triangle method पुर्म लाकिया आपको यह समझ में आया triangle method of addition of two vectors हम तभी इस्तिमाल करेंगी जब दो vector हमारे A कही plane में अलग-अलग point पर act कर रहे हूं तो हम उससे में triangle method इस्तिमाल करते हैं triangle method यह कहता है अगर दो vector A और B magnitude of direction में किसी triangle की दो consecutive sides से represented हैं तो इनका resultant उसी triangle की third side से represent तो होगा लेकिन reverse order में यह बहुत जरूरी point है reverse order का मतलब इसका representation direction यह है इसका order यह है तो यह आना चीज़े था इधर लेकिन इधर ना करके इधर लिया जाता अपोजिट लिया जाता है इसी को in reverse order कहा जाता है clear हो गई बात दोच्चों this is all about triangle method got this तो यह vector लेबरा का पहला method था triangle method जिससे हम दो vectors का resultant find out कर सकते हैं अब हम लोग बात करने वाले next method यहने की parallelogram method क्या है या फिर law parallelogram क्या है जो कि बहुत important clear है बच्चों तो let's see about law parallelogram यहाँ पर अब हम law parallelogram को discuss करने वाले हैं ठीक है बच्चों तो ध्यान देना है तो हम यहाँ पर बात करने वाले law of parallelogram ठीक है इसमें भी जाने के का भी यूज होता है तो this method of addition of two vectors is used when two vectors act at the same या फिर common wind in the same plane in the same plane in different directions that is कहने का मतलब यह है अगर बच्चों यह है vector a और vector b यहां कहीं तो ध्यान देना है according to this comma inverted comma में if two vectors in magnitude and direction are represented by represented by two adjacent sides of a parallelogram then then they are resultant then they are resultant in magnitude and direction is being represented by it's that diagonal that diagonal that diagonal which passes through their common point their common point right clear यह है यह है लौफ पैरलोग्राम मतलब लौफ पैरलोग्राम यह कहता है कि अगर दो vector magnitude और direction में किसी पैरलोग्राम की दो adjacent side से represented हैं तो उनका resultant उस पैरलोग्राम के ही उस डियागोनल से represent होगा magnitude और direction में जो उनके दोनों की common point से पास हो रहा हूँ ठीक है illustrations देखते हैं इसका मतलब इसे हम कैसे apply करेंगे धियान देना है जैसे हमने मालिया बच्चों की अपने पास इस तरह से हमने मालिया की कोई एक पैरलोग्राम है ठीक है मालिया यह पैरलोग्राम है PQST मालिया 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 PQ side से suppose that vector A represented है और इस PT side से माल लेते हम vector B represented है और इनके बीज का अंगल की आया बच्चों मालिया theta है ठीक है तो कहा गया अगर दो vector A और B किसी पैरलोग्राम PQ PQ और ST के दो adjacent sides यानि कि PQ और PT से represented है तो इनका real tent इसी पैरलोग्राम के उस diagonal से represented होगा जो इन दोनों के common points से पास होगा चुकि एक पैरलोग्राम में दो diagonal possible होते हैं एक यह है और एक यह है ठीक है तो यह वाला diagonal नहीं वो आला होगा जो इन दोनों के common points यहां P से पास हो रहा होगा यानि कि इस वाले diagonal से इस diagonal से इन दोनों का real tent मिलेगा ठीक है यानि कि यह होगा real tent vector R माल लेते हैं वो initial vector A से alpha angle बना रहा है तो magnitude R भी find out करेंगे और उसकी direction भी find out करेंग इसके लिए क्या करते हैं उच्चों इसको थोड़ा सा आगे बढ़ा लेते हैं और इस वाले से इस पर हम normal draw कर लेते हैं clear है normal draw कर लेते हैं और इसे कोई नाम दे देते हैं माल लेते हैं suppose that इसका नाम हमने देते हैं U ठीक है U नाम और देखो यह angle अगर theta है तो यह angle भी क्या हो जागा theta और parallelogram की आमने सामने की side equal और parallel होती है यह भी पता है तो अगर इसका magnitude B है तो इसका भी magnitude क्या हो जाएगा B हो जाएगा clear हो कही बात तो हमें देखो क्या करना है एक right angle triangle मिल गया PUS इसमें हम लोग R find out करेंगे तो ध्यान देने सबसे पहले इस शोटे right angle triangle की बात करने वाले हूं इन small right angle triangle QUS ठीक है दिख रहा होगा इसमें हम लगाएंगे बच्चा लोग एक बार sin theta तो sin theta हो था perpendicular upon hypotenuse तो perpendicular हो गया SU upon hypotenuse हो गया QS और SU हम निकालने को interested है QS का magnitude B के बराबर है तो अगर हम ध्यान दें तो SU क्या मिल जाएगा अपन को यह मिल जाएगा B sin theta जहां जरूद पढ़ेगी से इस्तेमाल किया जाएगा ठीक है और एक बार इसमें हम cos theta लगा देते हैं cos theta होता base upon hypotenuse यानि कि QU upon QS Q हम निकालना चाहते हैं QS का magnitude B है इसका मदब जहां पर Q की need होगी वहां पर हम लिख पाएंगी B cos theta clear है बच्चों यह दो चीजे हैं जिने हम आगे फर्दर इस्तेमाल करने वाले हैं यहां तक वह समझ में आ रही है अब हम क्या करेंगे बच्चों इस बड़े वाले right angle triangle की अब हम बात कर रहे हैं in right angle triangle PUS इसमें हम बात करेंगे by using pythagoras theorem ठीक है pythagoras theorem apply करेंगे pythagoras क्या कहता hypotenuse का square base और perpendicular के square के sum के बराबर होता है equal होता है यहने कि ps का square will be equal to pu का square plus su clear है बच्चे लोग तो देखो ps का square as it is रहेगा pu को हम क्या लिख सकते है pq प्लस q लिख सकते है तो pq प्लस q u का square plus su का square value रख लेते है ps का magnitude क्या r है तो r square equal to pq का magnitude क्या है a plus q u की value यह है b cos theta तो b cos theta का whole square plus su की value यह है b sin theta का whole square इसी को solve कर लेते है तो आ जाता है बच्चो r square equal to तो यहां a plus b का whole square लेगेगा तो a square plus b square यानि की यानि की b square cos square theta और plus आयागा और plus theta 1 हो गया और plus का आ गया cos theta तो अगर magnitude निकालना r तो under root में आ जाएगा a square plus b square plus 2ab cos theta तो यह आ गया इससे हम लोग resultant निकालेंगे और उसका magnitude आ जागा equation first ठीके तो दो vectors a और b का magnitude अगर a और b पता है उनके 20 का angle theta पता है तो इस equation से हम लोग magnitude of resultant r निकाल लेंगे ठीके अब हम direction की बात करें alpha कैसे आएगा तो फिर से इसी right angle triangle की बात करेंगे यहां पर मैं लिख रहा हूं इन right angle triangle PUS इसमें हम लगाने वाले मच्चोट 10 theta तो ध्यान देना 10 alpha equal to perpendicular यानि की SU अपान base यानि की PU SU की value देखो यह है B sin theta तो यह आ जाएगा B sin theta अपान PU की value क्या होगा PQ plus Q होगा यानि A plus B cos theta आ गया तो बच्चो 10 alpha मिल गया आपको B sin theta अपान में A plus B cos theta इसको simplify करके यहां से हम alpha की value निकाल लेंगे question 2 से यहनि की question 1 का इस्तेमाल हम करेंगे magnitude of resultant find करने के लिए और इसका इस्तेमाल करेंगे direction find out करने के लिए So this is all about parallelogram method of addition of two vectors Got this बच्चा लो I think यहां तक बात समझ में आ गई So this is parallelogram method clear है अब इसमें कुछ थोड़े से sub cases हैं उसको भी देख लेते हैं फिर आगे बढ़ते हैं लेकिन यह बात ध्यान रखना है कि question 1 यूज किया जाएगा as a formula to find the resultant magnitude of two vectors while acting at an angle theta और equation 2 का इस्तिमाल करेंगी direction निकाल लें clear है बच्चों तो आईए यहां पर हम बात कर लेते हैं कुछ different cases की तो ध्यान हेंगे बच्चों case first अगर हम यह कह दें कि vector a parallel to vector b है इसका उदर दोनों vector एक ही direction में add कर रहे हैं that is both the vectors both the vectors are acting in same direction तो theta कितना हो जाएगा बच्चों 0 degree SMM equation first अगर लगाएंगे तो r equal to आ जाएगा under root a square plus b square plus 2ab cos 0 degree cos 0 की value 1 है तो r equal to आ गया under root a square plus b square plus 2ab तो r equal to मिलेगा बच्चों लोग इसे लिख सकते हो a plus b का whole square यानि कि r equal to मिलेगा a plus b यानि कि ये दो vector की resultant की maximum value होती है तो one mark में ये भी पूछा सकता है कि दो vectors का resultant maximum कब होगा आप कहेंगे जब दोनों same direction में add कर रहे हो यानि दो vector parallel हो एक दो से ठीक है समझ गये और जो resultant की direction आएगी वो क्या आएगी इसके लिए अगर हम second equation यूज करें तो tan alpha equal to क्या पड़ा था b sin theta तो 0 degree upon a plus b cos 0 degree अच्छो sin 0 value 0 into कुछ भी लिकाओ 0 upon a plus b चुकी cos 0 1 0 upon कुछ भी लिकाओ क्या आने वाला 0 तो tan alpha equal to 0 इसका मतलब यह tan 0 की value होती है तो alpha equal to क्या आगी है 0 इसका मतलब यह है इसका मतलब यह है कि अगर एक vector a इधर लग रहा है इस point पर और शी point पर एक दूसरा vector b इधर लग रहा है तो जो resultant होगा वो इधर आ जाएगा यह vector r हो जाएगा और इसकी भी direction y होगी जो vector a की होगी clear है ना यानि कि दो vector अगर parallel act कर रहे है तो उनका resultant उसी direction में आएगा और उन दोनों के magnitude के sum के बराबर आजाएगा यह यह one mark के लिए भी important है कि दो vectors का resultant maximum कम होता है you will see when both are acting in the same direction. Got this? समझा गया? Case 2 पर आते में चलो. Case 2. ध्यान देना है if a perpendicular to b हो जाए that is theta कितना हो जाए 90 degree. यह निकि दो vector इस तरह से add कर रहा हूँ अगर यह vector a है और यह vector b है इनकी b इस का angle कितना है? 90 degree है. तो क्या situation आती है? तो magnitude of resultant देखोगे? तो आज यहागा under root a square plus b square plus 2ab cos 90 degree है cos 90 0 होता है तो resultant का magnitude आगया under root a square plus b square. इस से magnitude निकल जाएगा और direction निकाल नहीं तो tan alpha equal to b sin 90 upon a plus b cos 90 तो यह जाएगा b upon a यहनि कि alpha equal to आगया tan inverse b upon a clear है चलो? मतलब resultant का magnitude यहाँ कहीं पर आएगा r जो इतना आएगा और direction यहाँ से निकल जाएगा clear हो गई बाद ठीक है case third की बाद यहाँ पर कर लेते हैं if vector a जो है वो anti parallel to vector b हो जाए मतलब theta जो है 180 degree हो जाए मतलब एक दूसरी के opposite हो जाए कहने का मतलब यह बच्चा लोग यह माल लेते हैं vector a है और इधर कहीं add करना vector b और इनके बीच के अंगल कितना 180 degree है अगर ऐसी situation आ जाए तो फिर magnitude of resultant कैसे आगा r equal to under root a square plus b square plus 2ab cos 180 degree तो r equal to आएगा बच्चों under root a square plus b square plus 2ab इंटो में minus 1 चोकि cos 180 minus 1 होता है तो यह मिल जाएगा आपको r equal to under root a square plus b square minus का 2ab इसे लिख सकतो r equal to square root of a minus b का whole square यहनि कि r equal to आजाएगा बच्चों अगर देखें तो आजाएगा a minus ना लिकर के difference b लिखते हैं और यह दो vector के resultant की minimum value होती है समझ गये यह difference b से लिख रहे हैं कि इसके दो मतलब मतलब resultant r जो आएगा वो a minus b आएगा तब जब a greater than b होगा और यह resultant आएगा r equal to b minus a यह तब होगा जब a vector less than b होगा ठीके और direction की बात करें गर बच्चों तो tan alpha equal to b sin 180 degree upon a plus b cos 180 degree तो sin 180 क्या हो जाता है? ऐसे में alpha equal to क्या हो जाता है? 0 आता है मतलब अगर a जाद है तो resultant vector इधर आजाएगा r और अगर माल लो यह होता vector b और यह होता vector a ठीके तो ऐसी condition में resultant vector इधर आजादा ठीके तो यह वाला a है और यह वाला a है गॉट दिस? तो दिस अल अल बाउट आउट प्लाई law of parallelogram to find the resultant and direction of two vectors a and b गॉट दिस बच चलो तो आई थिंक यहां तक बात समझ में आ गई clear है अब हम next और third method की बात करने वाले polygon method clear है तो let's see about polygon method तो ज्यान देते वाच्चो polygon method क्या है तो नाम से ही clear है poly means होता है many बहुत सारे तो दो से आधिक vectors का resultant जब निकालना है तो हम polygon method का इस्तिमाल करते है clear है तो this method is used to find the resultant of more than two vectors दो वेक्टर से अधिक का resultant find out करना है तो इस method का इस्तिमाल करते है जैसे माल लो ये दिया गया vector A ये दिया गया vector B और माल लो इधर कहीं दे दिया गया ये vector C है समझ गे तो हम क्या करेंगे सबसे पहले हम vector A ले लेते हैं clear होगी बात बच्चों वेक्टर A ले लिया मैंने इसके head से vector B जोड दिया मैंने फिर इसके head से vector C जोड दिया मैंने finally क्या करेंगे initial vector के initial point को final vector के final point से join करा देंगे यह हमें इन तीनों vectors के resultant को दे देगा यहनिके A प्लस B प्लस C दे देगा clear है बच्चों इसमें खास बात यह है कि जो number of sides आएगा polygon generated में वो equal to होगा n प्लस 1 जहां पर n क्या है number of vectors to be added number of vectors to be added clear है यही कि आपने देखा जब तीन vector add करने थे तो हमें resultant जो polygon बना उसमें 4 side बन रही है जब 2 होता था तो 3 बनती थी इसी तरह से अगर 4 होंगे तो 5 बनेंगे and so on और दूसरा important point ध्यान रखना है if the given vectors are so oriented so oriented that they themselves form a closed polygon then their resultant is 0 तो उनका resultant 0 होता है for example अगर मान लो यह vector a है यह vector b है और यह अगर vector c दे देता और अपने आप में यह close polygon बन जाता तो ऐसी condition में इनका resultant 0 आता यहने कि a plus b plus c क्या आएगा बचलो 0 आएगा तो यह है polygon method clear हो गई बात यहने कि दो या दो सेदिक वेक्टर जब ऐसे oriented हों कि वो खुद से ही एक loose polygon फॉर्म कर लेते हैं तो अमेशा उनका resultant क्या हो जाता है बच्चों 0 हो जाता है got this समझ में आ गया so this is all about parallelogram method clear आप हम बात करते हैं बच्चों कुछ important types of vectors की clear है so let's see few important types of vectors ठीक है बच्चों so let's see types of vectors बच्चों सबसे पहले आता है equal vectors क्या होता है बच्चों ध्यान देना है ऐसे दो या दो से अधिक वेक्टर जिनका magnitude same होने के साथ direction भी same होती है उन्हें हम लोग equal vectors कहते हैं ठीक है जैसे मालिया यह वेक्टर A है और यह वेक्टर B है यह मालिया वेक्टर C है clear है आप देख वारे हैं इनकी length भी same है और इनकी direction भी same है एक दुसरे के parallel है मतलब यह तीनों वेक्टर एक दुसरे के क्या है तो A equal to B equal to vector C लेख सकते ही नहीं हम लोग equal vectors कहते हैं दूसरा होता बच्चों opposite vector क्या होता है opposite vectors opposite क्या होता है ऐसे दो vectors जिनका magnitude तो same होता है लेकिन direction just opposite होती है तो ऐसे vectors एक दुसरे के opposite vector कहलाते है यानिक अगर यह vector यह है और यह B है तो जो vector A है वो B का opposite vector है minus sign लगा देते तो opposite हो जाता है और जो vector B है वो A का opposite vector है यानिकि इनको ऐसे लिख सकते है clear है बात तो यह हो जाता बच्चों opposite vector ठीके अब हम बात करते हैं third type जिसे हम लोग बात करते हैं बच्चों unit vector क्या होता है unit vector ध्यान देना है ऐसा vector whose magnitude is 1 ठीके it is used only to specify direction ठीके in general n-cap is a unit vector n-cap एक unit vector होता है इसका मतलब n-cap का जो mod होगा वो क्या होता 1 होता है लेकिन अगर हम particular x y और z axis की बात करते हैं तो x axis y axis और z axis यह origin है तो बच्चों x axis के लोग गर unit vector है तो उसे i cap लिखा जाता है y axis के along unit vector है तो j cap और z axis के लोग है तो cake है for example अगर हमने कहा कि 10 newton का force along x axis add कर रहा है तो इसे लिखा जाएगा vector f equal to 10 i cap newton अगर ही माल लेते z axis के लोग होता तो vector f dash equal to 10 k cap newton लिख देते तो इस तरह से x y z के along तो fix i cap j cap और k cap लेकिन other than this कहीं पर भी unit vector लिखना है तो हम n cap लिख लेते हैं तो यह होता है unit vector clear हो गए बात बच्चों next एक जानना हमें null vector क्या होता है या फिर 0 vector ठीके तो null vector ऐसा vector होता है जिसका magnitude हमेशा क्या होता है 0 मतलब अगर vector यह का mod क्या है 0 है तो यह क्या कहला हैगा null vector कहला है ठीके तो 0 को 0 vector भी लिखते हैं और इसका magnitude क्या लिख सकते हैं 0 लिख सकते हैं तो इसे हम लोग क्या कहते है null vector कहते है clear हो गई बात बच्च of two vectors क्या है फिर हम बात करेंगे multiplication and division of two vectors फिर इसके numericals की बात करेंगे तो बच्चों आज के lecture में इतना है बहुत ही important है पहले जितनी चीजे मैंने करा है इसको अच्छे से revise कर लेंगे फिर इसके अगले lecture में हम लोग इसके और rest operations की बात करेंगे clear है तो वीडियो को अच्छे से आप लोग क्या करें देखें ध्यान से full lecture और इसको practice करें thank you for watching